अलो व्रीवान वलकम यूर वन्स अगें टो आचानल फॉन्टेक्नी ट्रेणिंग गाईज आज किस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरीके से ब्रेक आउट स्टॉक हम स्विंग ट्रेडिंग करने के लिए इनों स्कान करेंगे कई बार आपको ब्रेक आउट होने के बाद यह टीवी में या फिर नियूज पेपर में यह या फिर टेलिग्राम ग्रूप में इस टॉक में ब्रेक आउट हो गया आप इसको ट्रेड कर सकते हैं ऐसा बोला जाता है कि आप अभी इसको बाई कर सकते हैं बट क्या हम स्कानर के तो प्रॉपर जहां पर breakout हो रहा है उस point में उसको trade कर सकते हैं या फिर scan कर सकते हैं well it is possible मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से कोई भी stock अपना पचास दिन का जो range होता है उसको जब भी breakout करे या फिर 100 दिनों का जो range होता है उसको जब भी breakout करे हमें उसी point पे किस तरीके से stock मिले और उसका accuracy किस तरीके से बढ़ा है तो सबसे पहले अभी conditions में मैं अभी build up करूंगा charting scanner में तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले closing should be greater than 100 होना चाहिए यहाँ पे हम penny stock को avoid कर रहे है और मैं इसको एक बात फिर से copy कर दिया और यहाँ पे less than 10,000 में लिख रहा हूँ यह basic filtration है अभी हम क्या करेंगे कि हमें एक breakout चाहिए तो current candle का closing crossed above maximum of 50 दिन का high और यह one day को लिखिए दिखिए there is some stocks जो अभी दिखा रहा है अभी जैसे कि एक example लेते हैं अभी GPPL अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो GPPL आज breakout दे रहा है यहाँ पे अभी यह proper breakout दे रहा है 50 दिन का high है उसको breakout देरके यह उपर जा रहा है arrow green arrow green भी यहाँ पे breakout दे रहा है हमें मिल जाता या फिर अगर यहाँ पे हमें मिल जाता देन वी कन कंसिडर इडिए गूड ब्रेक आउट है ना ओके तो यह क्यों हो रहा है यह इसलिए आया कि हमने क्या लिखा कि करेंट केंडल के close प्र प्रीवेस केंडल से लेकर पचास दिन का हाई से ज्यादा होना चाहिए ठीक है बट अभी हमें scanner पे थोड़ा modification करना चाहिए हमें क्या चाहिए एक range हो जैसे कि अगर यह कैंडल ब्रेक आउट दे रहा है तो इसका प्रीवियस से लेकर दस दिन तक जो भी maximum हाई है यानि कि यह 10 दिन का candle है ना पचास दिन का हाई से कम होना चाहिए यह condition लिखने से ही आपका breakout वाला stocks आएगा तो अभी हमें क्या करना पड़ेगा यह रहने दो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा max of one day एको से लेकर 10 दिन का maximum जो value है that should be less than max 50 ओके यह हमें लिखना है तो यह condition लिखने के बाद अभी हमें proper breakout stock मिलेगा route can you see here अभी जैसे कि यह उपर चला गया अभी नीचे चला गया तो अभी नहीं दिखाएगा यह breakout प्रोपर करेगा तो अभी दिखाएगा देखो यहाँ पे एक breakout करने की कोशिस कर रहा है है ना मैं इस scanner को save कर देता हूँ इस नाम सा भी हम save करेंगे इस scanner को मैं टेलिग्राम की चैनल पे शेयर कर दूँगा आप उसको save कर सकते हो जिस दिन content upload होता है उसके next दिन ही हमारा यह आपको टेलिग्राम पे मिल जाएगा वैल उसमें कुछ और भी हम addition करेंगी जैसे कि आपका scanner और smooth हो जाए अभी भी आप अब देख पा रहे हूं यहां पे बहुत सारा stocks है ओके अभी चेक कर लेते हैं यह आडर वाल्ट टेम्बो स्टेट्वल साइंड यह सब breakout दिये थे recent days में अभी देखो this I have already marked here this is the area where it has given breakout वहां से already कितना moment दिया था यह 4% का moment देखे नीचे आया था फिर से जा रहा है उपर ओके टेम्बो can you see here this is the breakout point it has given and you can see the massive moves तो यह आप कहीं पे बेगर सिखे होंगे तो आपको मालूम है कि breakout करने के बाद trading करना है बट उस stock को कैसे पकड़ें यह scanner आपको देगा ओके और उसके साथ अभी हमें इसमें एक और फिल्टर अशनार्ट करेंगे जिसमें हमें previous 20 दिन में अगर maximum जो value है वो at least average value क्या होना चाहिए पचास लाग का होना चाहिए उसमें होगा गया जिसमें पर डे 5 लाक या 10 लाक का इनो वॉल्यूम में ट्रेड होता है वो आपको नहीं मिलेगा ओके वो हमें नहीं चाहिए क्योंकि उसमें आयक्सेंट बीड के अंदर काफी इनो प्राइस डिफरेंस रहता है तो इस ग्रेटर दन 50 लाक अगर मैं देखो यहां पर लेश दन करता हूं तो कितना सारा स्टॉक चला जाएगा वो भी आपको मालम चलेगा दिर इस लट आप स्टॉक विच वैल्यू इस लेश तन 50 लाक वो हमें नहीं चाहिए ओके मैं यहां पर फिर से ग्रेटर दन कर लेता ह तो यह ब्रेकाउट ही कर रहा है ना आपका सकैनर के हिसाब से तो यह क्रोश किया है अलेडी 50 लेटेंगा पड़ेगा क्लोज ग्रेटर दन ओपन अभी लेस दन ओपन होता तो क्या होता मैं अब दिखाता हूं there is lot of stock में एक स्टॉक दिखाता हूँ टेसियस में देखो टेसियस में किस दिन आया था यह फ्रेबवरी तिन तरिक आया था यहां पर यह ब्रेकाउट तो दिया है पतास दिन का हाई को बड़ यह रेड केंडल है उस टाइप का स्टॉक हमें नहीं चाहिए इसलिए हमें यह ग तो कैंडल का जो है बॉड़ी आपका अटलिस्ट हाई लो का 50 परसंट होना चाहिए ओकेंडल का जो बॉड़ी है हाई लो का 50 परसंट होना चाहिए तो उसके लिए करना पड़ेगा हाई माइनस लो हाई माइनस लो डिवाइड बाई टू शुट भी लेस तन बॉड़ी यह इसका मतलब क्या है, let's suppose आपका high and low का जो difference है, वो 10 रुपीज है, तो 10 divided by 2, यानि कि let's suppose उसका क्या value आएगा, 5 आएगा, तो 5 काम होना चाहिए बाड़ी से, यानि कि बाड़ी का जो value है, वो 5 होना चाहिए, या फिर 5 से ज़्यादा होना चाहिए, या फिर 6 हो सकता है, 6.5 हो सकता है, तो यहाँ पर automatically आपका candle का जो बाड़ी है, वो ज्यादा ही हो जाएगा, तो हमने अभी क्या-क्या चीज़े किया कि 50 तिन का breakout को भी लिया है, value को लिया है, candle को लिया है, वो candle का size को लिया है, तो अभी और भी stock कम हो जाएंगे, अगर यह क्या होगा कि, let's suppose यह greater than हम करते हैं, अगर 50 परशन से कम, अभी यह route जो है ना, यह 50 परशन से कम है सायद, उपर से भी rejection है, निचे से भी rejection है, एक एनो इस तरीके का small body candle बना रहा है, अभी अगर और हम example लेंगे, let's suppose यह है, RSY system, देखो यहां पर, यह RSY system एक indecisive candle बना है, 22 तारीक को, जबकि यह green candle भी है, और यह उपर जाके closing कर रहा है, तो अगर आपने 50% नहीं करोगे, तो indecis candle का मतलब डोजी, तो यह हो सकता है कि उपर जाए, हो सकता है कि निचे जाए, very confused, तो हमें यह करना है, यह इसको award करना है, तो जो कि हमने यहां पर लिख के, अलड़ी लिख दिया, ताकि हमारे पास बढ़िया stock आए, can you see here, हर दिन आपको stock मिलेगा, 4-5 stock जो भी breakout कर रहे है, अब यहां पर देखो, यह सारे तिन अभी है, can you see here, it is blast, solid candle है, ओके, और यहां से, यह run है, आप देख सकते हो, अगले, यह नो 5 trading session में, यह 13% तक move हो चुका है, ठीक है, भारत ओयर, you can see here, यहां पर breakout दिया, कहां पर किस तरिया में, 21 तारीको, candle का size भी बढ़िया है, 21 तारीको, and move, that's given already 21% within 5 trading session, तो इस तरीके सारे आप इसको scan कर सकते हो, guys, AGI, 17-3 को AGI आये था, यहां पर breakout दिया, 17-3 को, 17-3, candle ने breakout दिया, but यह fail हुआ, क्योंकि, इसके बाद momentum carry नहीं हुआ, दो दिन तक, बाद में यह breakout दिया, तो इस तरीके अगर आपको आएगा, तो आप इसको award कर सकते हो, क्योंक higher high मारेगा, next day में तभी हम जानते हैं कि यहां पर जो resistance ले रहा था, जिसने selling कर रहा था, वो अपना pressure नहीं दिखा रहा है, यहां पर यहां पर कुछ पॉनलर्स ने फिर से यहां पे entry किया, और एक बार फिर से यह retail का stop loss उड़ा के लेगा, यानि कि retail को entry कर भाएगा, बाद कर सकते हो, जैसे कि accuracy आपका इसमें और बढ़ेगा, तो यह हो गया आपका 50 days breakout scanner, this is very very powerful, and यह मैं आपके लिए बना रहा हूँ, हमारा 20,000 subscriber complete हो जुके थे, इसलिए यह वीडियो आपके लिए pending था, अभी मैं आपके साथ share किया, इसी तरीके से आप 100 दिन का breakout भी बना सकते हो यह scanner मैं आपको टेलिग्राम पे share कर दूँगा, आप इसको जरूर एनो coffee कर लीजिए, और टेलिग्राम के चैनल का link आपको description में मिलेगा, अगर वहां पे आपको click करने से open नहीं हो रहा है, तो आप phone technique training search कीजिए, 5000 से ज्यादा member हमारा साथ जुड़े होगे, there is lot of stock, आप इ price is less than one, ऐसा करने से तो FNO stock नहीं है रहेगा, मैं इसको add करके दे रहा हूँ, इसलिए, क्योंकि मैंने generally देखा है कि future में जो breakout होता है, वह ज्यादार time breakout के लिए होता है, तो आप cash में करोगे, that will be best, तो मैंने यहां पर add करके दे रहा हूँ, ताकि आपका stock कम हो जाए, तो य यह आप minimum रख के चलिए, और इसी के साथ आप कभी भी scanner को यह जो conditional अभी मैंने लिख के दिया, अभी यह minimum compulsory है breakout के लिए, और scanner का accuracy कैसे बढ़ेगा, आप अपने indicators या tools या फिर price action का कुछ formula अगर आप यूज करते हो, तो definitely आप यूज कर सकते हो, scanner का accuracy बढ़ाने के लिए, यह breakout scanner में आपके साथ share किया, इसको अगर आप 100 days में करना चाहते हो, तो वो simply value को change कर दो 100 में वो आ जाएगा, वैज यह breakout scanner था आपके लिए, मैंने अभी share किया, क्या बैक्टेस कीजिए, या फिर accuracy बढ़ाने के लिए, क्या changes करना चाहिए, आप definitely उसको कीजिए, guys वीडियो कैसे लगा, content आपको कैसे लगा, definitely मुझे comment box में बताना, और ये वीडियो जिन लोगों को breakout stock चाहिए, आप इनको share किजिए, और टेलिग्राम से जो link है, उनको भी share किजिए, जैसे कि उनको भी benefit हो सकता है, और इसका अलाब अगर आपको कोई भी चीज़े में scanning करने में दिक हो रहा है, आप मुझे comment में बताइए, okay, वीडियो को like किजिए, and I'll see you soon, thank you so much.